Hello everyone, welcome back to my channel the work room. जब हम लोगों ने INDUS VALLEY CIVILIZATION के बारे में पढ़ा था, INDUS VALLEY CIVILIZATION के मेन फीचर्स के बारे में जब हम लोगों ने बात की थी, तब हम लोगों ने वहाँ पे एक INDUS VALLEY CIVILIZATION के एक मेन फीचर के बारे में बात की थी। हम लोगों ने बात की थी इंडस वैली में प्रेजेंट मेन सील्स की, इंपॉर्टेंट सील्स की। एंड इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे INDUS VALLEY CIVILIZATION में जितनी भी सील्स प्रेजेंट थी, जितनी भी इंपॉर्टेंट सील्स प्रेजेंट थी, उन सब के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग सील्स के बारे में डिटेल से बात करेंगे। So let's get into the video.
Seals INDUS VALLEY CIVILIZATION का सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है। INDUS VALLEY CIVILIZATION में 2000 से भी अधिक सील्स की डिस्कवरी हुई थी एंड ये seals soap stone, terracotta and copper की बनी हुई थी। ये सील्स हम लोगों को इंडस वैली की यूज़फुल इंफॉर्मेशन देती है एंड ये सील्स INDUS VALLEY CIVILIZATION के बारे में हम लोगों को बताती हैं। इंडस वैली में मिली इन सील्स पे ह्यूमन एंड एनिमल फिगर्स बने हुए हैं। बहुत सारे सील्स पे रियल एनिमल्स के फिगर बने हुए हैं एंड यहाँ पर कुछ सील्स ऐसी भी हैं जिन पर मिथिकल एनिमल्स के फिगर बने हुए हैं। जैसे कि यहाँ पर कुछ सील्स ऐसी मिली हैं जिन पे यूनिकॉर्न के फिगर्स बने हुए हैं। यहाँ पर मिलने वाली seals rectangular, circular and cylindrical shape में होती हैं। इंडस वैली में मिली कुछ सील्स ऐसी भी हैं जिन पर डिस्क्रिप्टिव पिक्टोरियल राइटिंग देखने को मिलती है। यहाँ पर बहुत सारी सील्स ऐसी भी प्रेजेंट हैं जिन पर, जिनके बैक पर एक नॉब प्रेजेंट है, एक उभार प्रेजेंट है। इस नॉब में एक होल भी प्रेजेंट है। ऐसा माना जाता है कि ये जो सील्स होती हैं वो डिफरेंट एसोसिएशन या मर्चेंट्स के स्टैंपिंग पर्पसेस के लिए यूज़ की जाती है। एंड ये जो सील्स होती हैं उनको अपने गले पे या आर्म पे भी पहना जाता था। INDUS VALLEY CIVILIZATION में प्रेजेंट ये सील्स इंडस वैली के लोगों को, वहाँ के कल्चर को एंड INDUS VALLEY CIVILIZATION के सिविलाइजेशन को दिखाती है। ये सील्स इंडिकेट करती है फर्स्ट यहाँ के लोगों की ड्रेसेस को, ऑर्नामेंट्स को एंड लोगों के हेयर स्टाइल को। सेकंड ये दिखाती है INDUS VALLEY CIVILIZATION के आर्टिस्ट को, उनकी स्किल्स को एंड वहाँ पे प्रेजेंट स्टैचूज को। थर्ड ये दिखाती है INDUS VALLEY CIVILIZATION के ट्रेड कॉन्टेक्ट्स को एंड कमर्शियल रिलेशंस को। फोर्थ नंबर पे ये दिखाती है रिलीजियस बिलीफ को।
एंड फिफ्थ नंबर पे ये SEALs प्रेजेंट करती हैं INDUS VALLEY CIVILIZATION में प्रेजेंट आर्ट ऑफ राइटिंग को, स्क्रिप्ट को। अब हम लोग बात करेंगे इंडस वैली में प्रेजेंट कुछ इंपॉर्टेंट SEALs के बारे में। यहाँ पर हम लोग सबसे पहले बात करेंगे Pashupati seal के बारे में। इस सील में एक योगी डिस्क्राइब हुए हैं। यहाँ पर इस सील में एक योगी बने हुए हैं जिन्हें लॉर्ड शिवा माना गया है। एंड इस पिक्चर में लॉर्ड शिवा के सिर पे एक हॉर्न का पेयर बना हुआ है जिसे क्राउन माना गया है। एंड ये Lord Shiva rhino, buffalo, elephant and tiger से घिरे हुए हैं। एंड उनके थ्रोन के अंडर दो डियर बैठे हुए हैं। एंड ये शील लॉर्ड शिवा को दिखाती है। एंड ये शील बताती है कि INDUS VALLEY CIVILIZATION के टाइम पे लॉर्ड शिवा की पूजा की जाती थी एंड इन्हें लॉर्ड ऑफ एनिमल्स भी बोला जाता था। एंड इसी वजह से इन्हें Pashupati seal भी बोला जाता है।
अब बात करेंगे INDUS VALLEY CIVILIZATION में प्रेजेंट सेकेंड इंपॉर्टेंट सील यानी कि Unicorn seal के बारे में। यूनिकॉर्न एक मिथोलॉजिकल एनिमल था एंड ये सील दिखाती है ह्यूमन के अर्ली स्टेज के सिविलाइजेशन को। ये सील प्रेजेंट करती है कि ह्यूमन ने अपनी इमेजिनेशन से बहुत सारे क्रिएशन किए हैं। ह्यूमन ने अपनी इमेजिनेशन से बर्ड का शेप, एनिमल का शेप, ये सब क्रिएट किया एंड ये सारे शेप्स ही आगे चल करके एक आर्ट की तरह फॉर्म होती है। अब लास्ट में हम लोग बात करेंगे Bull seal के बारे में। ये शील एक हम्प्ड बुल को प्रेजेंट करता है जो कि दिखने में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल लगता है एंड ये फिगर शो करता है आर्टिस्टिक स्किल्स को एंड ये फिगर प्रेजेंट करता है एनिमल एनाटॉमी की ग्रेट नॉलेज को। इंडस वैली की खुदाई से बहुत सारी SEALs एंड स्टैचूज़ की डिस्कवरी हुई एंड यहाँ पर प्रेजेंट SEALs एंड स्टैचूज़ की डिस्कवरी से यहाँ की वेरियस साइट्स एंड यहाँ के कनेक्शन को प्रेजेंट किया जाता है। एंड इसके साथ ही हड़प्पन कल्चर के लोगों को एंड उनके रिलीजियस बिलीफ्स को भी ये SEALs एंड स्टैचूज़ प्रेजेंट करते हैं।
सो, इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको मेरा आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। So please like and do subscribe to my channel. Thanks for watching. Okay bye.